Hello friends, welcome to PK the Green Chef after a long time. First of all, happy new year to all of you. So आज हम PK the Green Chef में लेके आए हैं आपके लिए suji ka halwa. बहुत ही सिंपल रेसिपी है। हम इसको टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ बनाएंगे कि इतना दानेदार suji ka halwa बनेगा और इतना टेस्टी कि आप खाते ही रह जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना, देखते हैं हमें क्या-क्या चाहिए इसको बनाने के लिए। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर हमने लिया है सूजी, थोड़ा सा बेसन, कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं और शुगर की जगह हम यहाँ पर ले रहे हैं Jaggery Powder और घी, देसी घी। चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। चलिए फ्रेंड्स बनाना स्टार्ट करते हैं। एक पैन में सबसे पहले हम डालते हैं घी और घी को हम मेल्ट कर लेते हैं। गैस मेरी अभी मीडियम फ्लेम पे है। जैसे ही हमारा घी मेल्ट हो जाएगा इसके अंदर हम डालेंगे सूजी। यहाँ पर मैंने 1 कप सूजी ली है और मैंने इसके अंदर डाल दी। सूजी मेरी यहाँ पर थोड़ी सी मोटी दानेदार वाली है, क्योंकि अगर आप दानेदार सूजी लेंगे तो हलवा बहुत अच्छा बनेगा। एक सूजी बारीक आती है, एक थोड़ी मोटी आती है, तो आपको थोड़ी मोटी सूजी लेनी है हलवा बनाने के लिए। और हलवे के लिए जो आप सूजी भून रहे हैं बिल्कुल मीडियम गैस पे आप भूनेंगे। और साथ ही आपने देखा कि मैंने इसके अंदर जो 1 चम्मच बेसन लिया था वो भी डाल दिया है। बेसन से क्या होगा, आपका जो हलवा है वो थोड़ा थिक गाढ़ा बनेगा और बहुत ही क्रिस्पी रहेगा। तो इसको हम मीडियम गैस पे स्लो स्लो भूनते जाएंगे। और दूसरी तरफ मैंने एक पैन और ले लिया है और उसमें भी थोड़ा सा घी डाला। इसमें मैं अपने ड्राई फ्रूट्स जो मैंने लिए हैं, काजू, बादाम, किशमिश, उन सबको छोटे छोटे पीसेस में मैंने कट किया था और उसको मैं अब क्या कर रही हूँ, हल्के से घी में सौते करूँगी। सौते करने से क्या होता है कि आपका जो टेस्ट है Nuts का और ज़्यादा निखर के आता है। आप इसको कच्चे भी डाल सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर इसको थोड़ा सा रोस्ट करके डाल रहे हैं। साइड बाय साइड मैं अपनी सूजी को भी भूनती जा रही हूँ, जिससे कि सूजी नीचे लगे ना, जले नहीं। और दूसरी तरफ मेरा जो Nuts हैं वो भी रोस्ट हो रहे हैं। तो हल्के से रोस्ट करने हैं, ज़्यादा रोस्ट नहीं करने। अगर आपको ज़्यादा ब्राउनिश चाहिए तो आप ब्राउनिश कर सकते हैं, लेकिन मैंने उसको बिल्कुल हल्का रखा है। दूसरी तरफ जो मेरी सूजी है वो धीरे धीरे मीडियम आंच पे भून रही है और साथ साथ मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा Elaichi powder, जिससे कि हमारी जो फ्रेगनेंस है बहुत अच्छी आएगी हलवे में। और ये देखिए बिल्कुल सेम गैस पे हम इसको भूनते जा रहे हैं सूजी को। बहुत ही सिंपल रेसिपी है और हर किसी के घर में सबको पसंद आता है suji ka halwa. तो हमने सोचा चलिए सूजी का हलवे से ही अपने चैनल को वापस से स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर मैंने डाल दिया है 1 कप वाटर, पानी बिल्कुल नॉर्मल वाटर लिया, कोई गर्म पानी नहीं लिया, बिल्कुल नॉर्मल पानी। और धीरे धीरे आप इसको हिलाते जाएंगे और आपका ये जो हलवा है वो स्लो स्लो जैसे जैसे पकेगा ये गाढ़ा होता चला जाएगा। जैसे ही हल्का सा गाढ़ा हो जाए आपको इसके अंदर डालना है अपना मीठा। मीठे में आप यहाँ पर चीनी भी डाल सकते हैं, जैगरी भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अभी जैगरी वाला halwa बना रही हूँ, तो मैंने इसके अंदर डाला है Jaggery Powder. शुगर है जो आप अपने अकॉर्डिंग डालेंगे, जैसे आपके घर में शुगर पसंद है उस अकॉर्डिंग आप शुगर को डालिए। ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा मीठा डालिए, कम पसंद है तो कम डालिए, ठीक है। सारे डिस्क्रिप्शन में क्वांटिटी गिवन है कि हमने कितना कितना यूज़ किया है यहाँ पर। और इसको धीरे धीरे हिलाते रहेंगे मीडियम फ्लेम पे। देखिए अभी ये धीरे धीरे जैसे जैसे मैं हिलाती जा रही हूँ ये अपने आप ही गाढ़ा होता जाएगा। और ये देखिए कितना बढ़िया, आप देखिए दानेदार ये halwa बना है। क्यों? क्योंकि हमने इसके अंदर एक टिप एंड ट्रिक यूज़ करी है, हमने इसके अंदर डाला है एक चम्मच Besan. सो दोस्तों halwa बनकर तैयार हो गया। चलिए इसको हम सर्व करते हैं अब। आइए फ्रेंड्स, चलिए सर्व करते हैं हलवे को। एक प्लेट में मैंने एक हलवे को ट्रांसफ़र कर लिया है बाउल में, और आप देख रहे होंगे कितना दानेदार ये halwa दिख रहा है। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर टिप्स एंड ट्रिक्स यूज़ करी है। हमारी टिप क्या थी कि halwa बनाते हुए उसमें एक चम्मच डालिए Besan, और मैंने इसको डेकोरेट कर दिया है Nuts के साथ जो हमने रोस्ट करे थे देसी घी के अंदर। होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। प्लीज़ इसको ट्राई करिए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ share करिए। जल्द ही वापस मिलेंगे PK The Green Chef में एक और नई रेसिपी के साथ, सिंपल रेसिपी जो आप इजीली घर में बना सकते हैं। Bye bye.